प्रप्या करके नेताब प्रदिपाच पूर्मुक्वंती जी को ये बता दीजे ये पांच साल सत्ता में नहीं रहें आगे पांच साल के लिए थिर विदा हो चुके हैं दो आजार सताइस में चुनावाएगा मैं तो यह मानता हूं कि फिर कमल खिलेगा फिर आपका अभी कोई भविसी समय नहीं है लेकिन सड़क किसने बनाई है एक्सप्रेस किसने बनाया है मेट्रो किसने बनाई है जैसे लगता आपने सैफ़ाई की जमीर बेच करके ये सब बन पने ने होगे जाए तैमरे थे थे अभी बेचिव मैं अधिक करने यह अ मेरे मेरे और देख जी है करे एक दहांते से थीक घखाण कि अध्यक जी अध्यक जी नेता सदन खड़े हैं मानिवाद आप अध्यक जी उसके बाद ये शोर शरावा ठीक नहीं है यह उचित बात दें अध्यक जी एक घंटे से अध्यक पोरा सदन मानने नेता प्रतिपक्स को सुनता रहा बड़ी सालिंता के साथ उन्होंने अपनी बात कही बेपक्स के नेता का जो दाहित था उन्होंने अपने कृत्वियों का निरोहन किया हम लोगों नहीं सुना इस सदन में और सरकार की उप मुख्यमंत्री अपनी बात को रख रहे हैं बीच में रनिंग कमेंट्री का मतलब क्या है और दूसरा एक सम्मानित नेता के खिलाब असद्वे सब्दों का प्रियोग हो तू तू सब्द का प्रियोग हो और मैं बड़ी बिनम्रता से कहूंगा नेता प्रतिपक्स को कि आपको इतना उतेजित नहीं होना चाहिए सवाल सिफाई का नहीं है देखे हम लोग भी जो विकास कारे करा रहे हैं या आपकी सरकार के समय जो विकास कारे हुए होंगे यह हमारी डूटी थी सरकार सरकार होती है और हर सरकार को अपनी प्लब्दी को पहने का दिकार है मानिय उप्मुख्यमंत्री जी ने बिल्कुल सही कहा कि विकास आपने कहा आप विकास की जब चर्चा हुई तो नहीं जो बातें कही बिल्कुल ठीक ठीक हैं से किते आपके यहां के दूसरे नेता मानियुप मुख्य मंत्री का यहां पर भाषन संपन होता उसके बाद अपनी अपनी अपनों पह सकते थे लेकिन देखे मैं कल भी देख रहा था कि कल मानियुप्त मंत्री जब यहां पर जवाब देने के लिए खड़े हुए उन पर जिस तरीके की भासा का प्रियोग उस्चे में किया गया आज फिर हम देख रहे हैं देखे लोकतंत्र में हर सदस्य को सदन में अपनी बात रखने का पुरा दिकार है और अगर आप कहेंगे तो कैसे इस बात के पिकसा रखते हैं कि इस पहार से उसका जवाब नहीं मिलेगा पुरे एक घंटे से अभीक समय तक पूरा सदन और खास तोर पर सत्पा पक्स से जुड़े वे सभी मानने सबस्यों ने आपकी बात को बहुत ध्याद ध्यान से सुन से फाई भी से फाई भी से फाई भी तिसी प्रदेश का हिस्सा है ने से बात सा आप उसको बात में फोल सकते हैं यहिए हमारी समती असामती हो सकती है लेकिन तो तो मेंने सब्द का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए और किसी भी असब विभासा का प्रियोग नहीं होना चाहिए और मैं मानिय धग्जी से इंडोत करूँगा कि अगर इस परकार की सब्दावली प्रोसेडिंग का हिस्सा बनी है तो किर्पिया उसको हटवा दें क्योंकि ये गलत परंपरा होगी तो मैसेज का देश के अंदर खृराब जाएगा हमें हमेसा इस बात को ध्यान में रखना होगा सदन की मर्यादा का ध्यान हर हाल में बनाई रखना होगा दूसरा जब एक सदस्य बोल ला हो तो सदस्य के बीच और खारसतौर पर उपमुख्यमंत्री बोलना है तो बीच में रनिंग कमंट्री करना बीच में धंकी देना ये चीजे ठीक नहीं है और मुझे रगता है सदन की मर्यादाइं इससे आहद होती है कोई भी इसको नहीं स्विकार करेगा और मैं बिनमरता से कहूंगा माने निता प्रतिपक्स को उन सम्मान दोनों का बना रहे तेखे सामत ही है सामत ही है लोगकंत्र की दागत है या उससे नहीं हम यह नहीं कहता है हमारी बात से सैमत हूं या मैं यह भी नहीं कह सकता कि मैं आपकी बात से सैमत हूं जब मेरी बारी आएगी मैंने तो पुरे गंते तक आपकी बात को सुना मे पहराख करोंगा कि विपद्वक्सी नेतागा उस दिन आकँ हमारी तार्ड को है लेकिन अकित सर्कार के बरिश् latte नेता मैं से एक और उपुख्य मंत्री जो लगातार दूसरी क legislature मंत्री हो रहे है उन्कित उनके बारा अपनी बात को रखा जा रहा हो मुझे लगता है सालिंता से हमें सुनना चाहिए अगर हमें अगर हमें लगता है गलत हो रहा है देखें बहुत सारी चीजें अगर हम भी इस बात को कहते बहुत सारी चीजें निता प्रतिपक्स भी ऐसी थी जो अप्रतिजनक हो सकती थे हमने सुना है अज설 करना भी हमें जो स्विकार करें और उसका जवाब देंगे भी लेकिन बीच में इस तरीकी की उतेजना दिखना उचीत नहीं है त एकिन माहुल इससे खराब होता है और नावस्ष्ध मुस्धि उससे सबस्य की मर्यादा भंग होती है और सबस्य की संवान बाहर करतार होता है पप्लिक में का इसका मैसेज बनेगा फिर यही होगा जो इससे पहले इस सदन में होता रहा है उस चीज को हर हाल में रोकना होगा और मैं आपसे बिनम्रंबोत करूंगा कि यह रणिंग कमेंटरी बीच में धंकी देना इस चीजे बंद होनी चीए अच्छा होगा कि इस चीज को भालूगा धने बादा